हैदराबाद निकाय चुनाव के नतीजे कल आ चुके हैं। आज हम इस वीडियो में यही बात करेंगे हैदराबाद निकाय चुनाव के बारे में। दोस्तों, हैदराबाद निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत तकड़ा प्रचार किया जमीनी स्तर पर। खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, गृह मंत्री अमित शाह जी और वहीं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा हैदराबाद निकाय चुनाव में जाकर खुद रोड शो किया इन तीनों ने और साथ के साथ लोगों के बीच में जाकर प्रचार किया और लोगों से वोट मांगे। दोस्तों, इन तीनों का हैदराबाद निकाय चुनाव में उतरना भारतीय जनता पार्टी को फायदा तो मिला, पर जब ये उतर रहे थे हैदराबाद निकाय चुनाव में प्रचार के लिए और लोगों से वोट मांग रहे थे, उस दौरान उन्होंने ज्यादातर जो हमला बोला वो ओवैसी पर बोला, यानी असदुद्दीन ओवैसी जी के ऊपर बोला, अकबरुद्दीन ओवैसी जी के ऊपर बोला, वहीं aimim जो पार्टी है पूरी की पार्टी के ऊपर हमला बोला। दोस्तों, ये भारतीय जनता पार्टी ने ओवैसी को कोई भी नुकसान यानी एक भी सीट का नुकसान नहीं पहुंचा पाए। भारतीय जनता पार्टी को फायदा तो मिला, जहां 2016 में चार सीटें जीती थी भारतीय जनता पार्टी ने हैदराबाद निकाय चुनाव में, अब वो बढ़कर 48 हो गई है। भारतीय जनता पार्टी ने टीआरएस को नुकसान पहुंचाया, जहां 2016 में टीआरएस निन्यानवे सीटें जीती थी यानी 99, अब वो सिर्फ 55 सीटें जीत पाई है इस चुनाव में। और भारतीय जनता पार्टी 48 और वहीं ओवैसी की पार्टी 2016 में 44 सीटें जीती थी, तो इस बार 2020 में भी 44 सीट जीती है, यानी ना तो एक सीट का फायदा हुआ है ना ही नुकसान हुआ है ओवैसी की पार्टी को। वहीं कांग्रेस सिर्फ दो सीटें जीत पाई है इस चुनाव में। दोस्तों, बात हम मैं इस वीडियो को ये बताना चाहता हूं, इस वीडियो में आपको भारतीय जनता पार्टी हमारे देश के जो हिंदू भाई हैं उनको सिर्फ गुमराह करती है। वो किस तरीके से गुमराह करती है मैं आपको बताता हूं। ओवैसी की पार्टी को भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस आरएसएस के लोग ये बताना, ये देश की, के अंदर लोगों को ये बताना चाहते हैं, एक इमेज क्रिएट करना चाहते हैं कि ओवैसी की जो पार्टी है वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की पार्टी है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, मैं आपको कैसा नहीं है बिल्कुल भी मैं आपको बताता हूं। दोस्तों, ओवैसी ओवैसी की पार्टी और ओवैसी जो है अकबरुद्दीन ओवैसी, असदुद्दीन ओवैसी, इन्होंने हैदराबाद के अंदर इतना काम किया है, यानी धर्म को ना देख के हुए इन्होंने हर किसी के लिए काम किया है। अभी हैदराबाद के अंदर बाढ़ आई थी, ये बाढ़ में रोडों के पानी के बीच में थे, लोग इनके पास आ रहे थे मदद के लिए, तो उससे ये नहीं पूछ रहे थे आपका धर्म कौन सा है। जो भी इनके पास इनके पास मदद के लिए आ रहा था उसकी ये मदद कर रहे थे। घरों में जा जाकर घरों के पास पहुंच पहुंच कर लोगों से पूछ रहे थे आपको किस चीज की मदद चाहिए, हम खड़े हैं, हमें बताइए। लोगों से धर्म नहीं पूछा इन्होंने।
वहीं हैदराबाद ने इन्होंने हैदराबाद के अंदर इन्होंने बहुत काम भी किया है, स्कूल बनवा रखे हैं इन्होंने, कॉलेजेस बनवा रखे हैं इन्होंने, हॉस्पिटल बनवा रखा है, फ्री एम्बुलेंस सेवा चलवा रखी है। अब इसका मतलब यह नहीं है कि स्कूल में मुसलमान बच्चा ही पढ़ेगा, सारे रिलीजन के बच्चे पढ़ेंगे। वहीं अब ओवैसी के हॉस्पिटल में, कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ मुसलमान के बच्चे ही आएंगे इलाज कराने या पढ़ने, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सभी रिलीजन के बच्चे आएंगे इलाज कराने भी और पढ़ने भी, कॉलेज में पढ़ने आएंगे। अगर हॉस्पिटल में किसी को परेशानी है तो वो हॉस्पिटल में आएगा, किसी को नहीं देखा जाएगा कि आपका धर्म कौन सा है, ना ही किसी से पूछा जाएगा। वहीं फ्री एम्बुलेंस सेवा चलवा रखी है, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमान ही लोग उसको यूज करेंगे, सारे रिलीजन के लोग उसको यूज करेंगे। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ हमारे हिंदू भाइयों को गुमराह करती है ये हमारे भारतीय जनता पार्टी जो हमारे देश में सत्ता में बैठी है। सिर्फ और सिर्फ ये दोस्तों ये जो पॉलिसी अपना रहे हैं, हिंदू मुसलमानों को बांटो और हिंदुओं को अपना बनाओ, मुसलमानों को दूर करो, ये सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों की पॉलिसी अपना रहे हैं। हमारे देश में 200 साल राज करके गए अंग्रेज, सिर्फ और सिर्फ उन्होंने हिंदू और मुसलमान को बांटा, यानी रिलीजन को बांटा। ये दोस्तों वही राजनीति कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, ओवैसी की पार्टी इक्यावन सीटों पर चुनाव लड़ी हैदराबाद निकाय चुनाव में, जबकि डेढ़ सौ सीटें वो सिर्फ इक्यावन सीटों पर चुनाव लड़ी। इन इक्यावन में से पांच उम्मीदवार हिंदू भी उतारे, यानी दस परसेंट उम्मीदवार हिंदू भी थे ओवैसी की पार्टी के। तो उसमें से कौन कितने उम्मीदवार जीते हैं मैं आपको बताता हूं पूरा पढ़कर। ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम के चुनाव में किंग मेकर बनकर उभरे हैं। उनकी पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने चवालीस सीटों पर जीत के पिछले प्रदर्शन को बरकरार रखा है। इस चुनाव में ओवैसी ने अपनी पार्टी के टिकट पर पांच हिंदू प्रत्याशी को भी मैदान में उतारा है, उतारा था। हैदराबाद सीट से सांसद ओवैसी ने कुल इक्यावन सीटों पर प्रत्याशियों को उतारा था। इनमें इनमें उन्होंने दस फीसदी आरक्षण हिंदू कैंडिडेट को देते हुए पांच सीटों पर टिकट दिया था। इनमें इन पांच में से तीन प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की है। दोस्तों तीन प्रत्याशी पांच में से हिंदू जीते हैं, यानी पांच हिंदू उम्मीदवार जो उतारे थे उसमें से तीन हिंदू उम्मीदवार जीत गए ओवैसी की पार्टी के, जबकि दो सीटों पर हार का सामना करना पड़ा है। पिछले चुनाव में महज चार सीटें जीतने वाली बीजेपी ने जबरदस्त प्रचार की बदौलत इस चुनाव में अड़तालीस सीटें जीती हैं। ओवैसी की पार्टी एमआईएम के टिकट पर पुरानापुल वार्ड से सुन्नम राजमोहन फलकनुमा वार्ड से थारा भाई और करवन वार्ड से मानदनागिरी स्वामी यादव ने जीत दर्ज करी है। ये तीनों उम्मीदवार हैं दोस्तों जो हिंदू उम्मीदवार हैं, aimim से लड़े थे टिकट लेकर और तीन उम्मीदवार पांच में से जीते हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये बर्दाश्त नहीं हो रहा है भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस को कि ओवैसी की पार्टी हिंदू उम्मीदवार भी उतार सकती है। अगर ये हिंदू उम्मीदवार उतारेगी तो हमारी राजनीति का क्या होगा? हम हिंदू भाइयों को कैसे बता पाएंगे, हम हिंदू लोगों को कैसे बता पाएंगे कि ओवैसी जो है वो सिर्फ मुसलमानों का आदमी है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों मैं हिंदू भाइयों से अपील करना चाहूंगा कि इनकी बातों पे आप बिल्कुल भी यकीन मत करिएगा। ये सिर्फ और सिर्फ बांटने की राजनीति करते हैं और आपसे वोट लेते हैं और सत्ता में बने रहने की इनकी ये सब चाल है। चलिए दोस्तों आपकी क्या प्रतिक्रिया इस पर आप नीचे कमेंट बॉक्स में प्रयास जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही।